Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग यहाँ पे bottom topography of the Indian Ocean इस टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे, जो कि Oceanography का पार्ट है। दोस्तों, Bottom topography की यदि बात करते हैं किसी भी ओशियन की, तो हम लोग देखे थे Bottom topography बहुत सारे रिलीफ फीचर्स हैं। वैसे तो तीन पार्ट में डिवाइड किए हुए थे, लेकिन वो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि Bottom topography में जो मेजर हमारे रिलीफ फीचर्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। तो सबसे पहले जो मेजर हमारे रिलीफ फीचर है वो हमारी होती है रीजेज, ओशियनिक रीजेज। इसको सिंपली कभी-कभी हम बोलते हैं मिड ओशियनिक रीजेज। लेकिन रीजेज एक माउंटेन चेन जैसा हमारा, आ, एक लाइन होता है, माउंटेन चेन जैसा रीजेज होती है, वहाँ पे उभरा हुआ स्थान होता है जहाँ से मैग्मा ऊपर आती है और वहाँ पे डाइवर्जेंट बाउंड्री का एक बोल सकते हो बाउंड्री होती है, डाइवर्जेंट बाउंड्री। मैग्मा ऊपर आने की वजह से यहाँ पे माउंटेन चेन बन जाता है, उसको बोलते हैं माउंटेन, ओशियनिक रीजेज। तो Bottom topography में ओशियनिक रीजेज एक मेजर हमारी रिलीफ फीचर होती है। उसके बाद हमारी सी माउंट्स आती है, एबेसल प्लेन आती है, कंटिनेंटल शेल्फ आते हैं और यहाँ पे बहुत सारे जो कोरल आइलैंड्स भी हैं, ट्रेंचेज भी हैं, ये सारे हमारी Bottom topography में आते हैं। तो दोस्तों, इसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग Indian Ocean में जो मेजर हमारे रिलीफ फीचर्स हैं कहाँ कहाँ पे लोकेटेड हैं, उसको आज हम लोग मैप की सहायता से यहाँ पे हम लोग लोकेट करेंगे कि कहाँ पे हमारे ये सारे जो कंपोनेंट है Bottom topography के कहाँ पे हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों यहाँ पे Indian Ocean की थोड़ा सिंपल यहाँ पे हम लोग कुछ डिटेल्स देख लेते हैं। तो Indian Ocean एक ऐसा सिंगल ओशियन है जो किसी कंट्री के नाम पे लोकेटेड है, जो कि हमारा इंडिया अपना ही कंट्री के नाम पे Indian Ocean यहाँ पे नाम इसको दिया गया है। Indian Ocean की साइज की बात करें तो थर्ड लार्जेस्ट साइज है इसका। पहला आता है पैसिफिक ओशियन सबसे बड़ी, उसके बाद Atlantic Ocean second largest, third largest हमारा Indian Ocean आती है। यदि इसकी जियोलॉजिकल पास्ट की बात करें दोस्तों तो Indian Ocean से पहले यहाँ पे आप देखोगे इंडियन और ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका और मेडागास्कर ये एक ही जगह पे यूनाइटेड था, लेकिन टेक्टोनिक रिफ्ट जनरेट हुआ और रिफ्ट की वजह से इंडिया ऑस्ट्रेलिया एक साथ अलग हो गए, मेडागास्कर भी अलग हो गया, फिर अफ्रीका वहाँ पे अलग हो गया। मेडागास्कर अफ्रीका थोड़ा सा रिफ्ट की वजह से वहाँ पे आ, अलग हो गए थे। इसके बाद आप देखोगे तो इंडियन ऑस्ट्रेलिया नॉर्दर्न की ओर मूवमेंट करने लगे और 80 मिलियंस ईयर एगो फिर से वहाँ पे रिफ्ट जनरेट हुआ और रीजेज क्रिएट हुए। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया भी अलग हो गया इंडिया प्लेट से। ऑस्ट्रेलिया फिर सदर्न की ओर मूव करने लगा और India northern Indian plate northern की ओर मूव करने लगे। तो ये हमारी जियोलॉजिकल पास्ट है। इसके बाद यहाँ पे Indian Ocean क्रिएट हुआ। तो ये हमारी जियोलॉजिकल पास्ट है दोस्तों। लेकिन यहाँ पे Bottom topography की बात करें तो Bottom topography में हम लोग आ, देख लेते हैं। वैसे तो यहाँ पे आप यदि बात करोगे बॉर्डर की, Indian Ocean की बॉर्डर की, तो नदर्न साइड में देखोगे नॉर्थ वेस्टर्न साइड में तो रेड सी हमारे बॉर्डर क्रिएट करता है। फिर यहाँ पे Malaysia, Singapore north eastern side border create करते हैं। और नदर्न साइड में देखोगे तो Bay of Bengal Arabian Sea है। सदर्न साइड में देखोगे तो अगुलहास अगुलहास का बेसिन है। और फिर यहाँ पे तस्मान राइज, ये हमारा Indian Ocean का यहाँ पे बॉर्डर क्रिएट करता है। और इसके बाद यहाँ पे सदर्न ओशियन आ जाता है। ठीक है, ये हमारा Indian Ocean का बॉर्डर है। अब Bottom topography में जो हमारी, जैसा कि हम लोग डिस्कस किए थे, मेजर जो हमारी Bottom topography के रिलीफ फीचर होते हैं वो रिजेज होते हैं। तो अटलांटिक ओशियन में हम लोग देखे थे कि एक ही सिंगल लार्ज हमारा मिड अटलांटिक ओशियन रिजेज था, लेकिन इंडिया में आप देखोगे तो तीन मेजर यहाँ पे रिजेज देखने को मिलते हैं। देखो आ, सबसे पहले रिजेज यहाँ पे आपको देखने मिलेंगे, ये हमारी बोलती है मिड इंडियन रिजेज आपको, जो कि स्टार्ट होती है लक्षद्वीप आइलैंड से, और इसके बाद यहाँ पे मालदीव आइलैंड पूरा हमारा जो आ, मा, मालदीव जो आइलैंड्स है मिड Indian Ocean रिज के लोकेटेड है, आसपास ही लोकेटेड है। लक्षद्वीप यहाँ पे और मालदीव आइलैंड्स ये हमारे मिड Indian Ocean के रिजेज से लोकेटेड है। और ये हमारे ड्रिफ्ट जो जनरेट हुआ है इसी से इंडिया ऑस्ट्रेलिया जो प्लेट हैं वो अलग हुए थे। ठीक है, तो ये हमारी पहली ओशियनिक रिजेज है। इसके बाद इसके बाजू में देखोगे तो वेस्टर्न साइड में फिर से एक रिज क्रिएट हुआ है, वो हमारी उसको बोलते हैं, इसको वैसे दो तीन नाम से जानते हैं। नदर्न साइड में इसको बोलते हैं कार्ल्सबर्ग रिज, ठीक है, और इधर सदर्न साइड में इसको बोलते हैं south west ridge, south west Indian Ocean ridge. ठीक है, तो हमारी दूसरी रिज क्या है, कार्ल्सबर्ग रिज। और इसी में आप देखोगे तो कार्ल्सबर्ग रिज के वेस्टर्न साइड में आप देखोगे, वेस्टर्न और सबसे नॉर्दर्न साइड में देखोगे तो सेशल्स आइलैंड्स है, सेशल्स कंट्री है, वो है हमारी है। उसके सदर में आप देखोगे तो मॉरिशस है, उसके सदर में फिर देखोगे तो रीयूनियन आइलैंड्स है, और उसके ईस्टर्न में, सॉरी इसके वेस्टर्न में आप देखोगे तो यहाँ पे आ, जो हमारा मेडागास्कर है वो हमारा मेडागास्कर है। तो हमारे आइलैंड्स में आ जाएंगे और उसके फिर आ, देखोगे तो कार्ल्सबर्ग रिज के में ही यहाँ पे एक है क्रोजेट आइलैंड्स। क्रोजेट आइलैंड बहुत ही छोटा यहाँ पे आइलैंड्स है जो फ्रांस फ्रांस को बिलोंग बिलोंग करता है। यहाँ पे मिलिट्री बेस भी है फ्रांस का क्रोजेट आइलैंड में। ये हमारी कार्ल्सबर्ग रिज के आ, में ही लोकेटेड है, क्योंकि रिज से यहाँ पे वोल्केनिक ओरिजिन होती रहती है और यहाँ पे ड्रिफ्टिंग होता रहता है। तो हमारी दूसरी रिजेज हो गई।
तीसरी रिजेज की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे बे ऑफ बंगाल में आपको जो अंडमान निकोबार आइलैंड है वहाँ से गुजरती है। और यहाँ पे आप देखोगे इसको बोलते हैं 90 डिग्री ईस्ट रिजेज। और इसी रिजेज से हमारा इंडियन जो प्लेट है और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया प्लेट है वो सेपरेट हुआ था, ठीक है। तो ये हमारी आप बोल सकते हो 80 मिलियंस के आसपास ये रिजेज क्रिएट हुआ है। और यहाँ पे इस रिजेज में आप देखोगे तो फेमस जो आइलैंड्स है वो है कोकोस आइलैंड्स, जो ऑस्ट्रेलिया को बिलोंग करता है। तो ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे है, कोकोस आइलैंड आपको यहाँ पे देखने मिलेंगे। ये हमारा इंडोनेशिया के जस्ट बाजू में आपको वेस्टर्न साइड में देखने मिलेंगे कोकोस आइलैंड। और इसी रिजेज में हमारे अंडमान निकोबार्स लोकेटेड है। वैसे तो अंडमान निकोबार्स आपको इस रिज से आपको ईस्टर्न साइड में देखने मिलेंगी, बट बाजू में ही लोकेटेड है। तो ये हमारी तीसरी मेजर रिजेज हो गई है Indian Ocean में। फर्स्ट कौन सी थी रिजेज? यहाँ पे मिड इंडियन रिजेज, और इसकी इसी रिजेज में हमारे लक्षद्वीप और मालदीव लोकेटेड है। फिर उसके वेस्टर्न साइड में कार्ल्सबर्ग रिजेज बोलते हैं, इसमें आपको देखने मिलेंगे क्रोजेट जो आइलैंड फ्रांस का है वो लोकेटेड है। और उसके वेस्टर्न साइड में सेसेल्स, मॉरिशस, रीयूनियन, मेडागास्कर है, ठीक है। और 90 ईस्ट डिग्री जो रिजेज है इससे हमारे इंडियन प्लेट और ऑस्ट्रेलिया प्लेट अलग हुई थी। और इसी में कोकोस आइलैंड्स है और बे ऑफ बंगाल में जो हमारी अंडमान निकोबार आइलैंड है वो हमारी है। तो ये हमारी हो गई दोस्तों रिजेज की बात की अभी हम लोग। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे ट्रेंचेस की। तो ट्रेंचेज में आप देखोगे सुंडा ट्रेंचेज, जो यहाँ पे आपको सुंडा ट्रेंचेज क्या करती है, जो इंडोनेशिया की जो प्लेट है और इंडियन प्लेट है उसको सेपरेट करती है यहाँ पे, क्योंकि ट्रेंचेज जहाँ पे लोकेटेड होते हैं वहाँ पे क्या होती है, कन्वर्जेंस होता है, ठीक है। कन्वर्जेंस जब होता है तो एक प्लेट क्या करती है, सबसाइड करती है और वहाँ पे डेप्थ क्रिएट हो जाता है। तो यहाँ पे कन्वर्जेंस के चलते यहाँ पे सुंडा ट्रेंच है जो कि Indian Ocean की सबसे डीपेस्ट पॉइंट भी है, सबसे डीपेस्ट पॉइंट सुंडा ट्रेंच है। इसके बाद आप देखोगे दूसरी हमारी यहाँ पे जो ट्रेंच है वो है डियामंटीना ट्रेंचेज, ठीक है। डियामंटीना ट्रेंचेज आपको देखने मिलेंगे ऑस्ट्रेलिया के आ, वेस्टर्न साइड में देखने को मिलेंगे। तो हमारी दूसरी मेजर ट्रेंचेज है, दो ही ट्रेंचेज की यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों छोटी मोटी यहाँ पे जो रिजेज हैं वो भी है, जैसे अगुलहास बेसिन के सदर्न में आप देखोगे तो यहाँ पे अटलांटिक इंडियन रिजेज हैं जो कि अटलांटिक ओशियन और Indian Ocean दोनों में लोकेटेड है। ये हमारी अलग ही रिजेज हैं। इसके अलावा यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के वेस्टर्न साइड में जो यहाँ पे गैप देखने मिलेंगे 90 जो ईस्ट रिजेज है उसके गैप में यहाँ पे देखोगे साउथ ईस्ट रिजेज भी है और यहाँ पे तस्मान राइज है जो पैसिफिक ओशियन और Indian Ocean को अलग करता है।
तो ये हमारे हो गए रिलीफ फीचर। अभी हम लोग डिस्कस किए यहाँ पे Indian Ocean में तीन मेजर रिजेज को, और आइलैंड्स भी देखोगे तो कोकोस आइलैंड ऑस्ट्रेलिया को बिलोंग करते हैं, और यहाँ पे क्रोजेट आइलैंड्स जो हमारी कार्ल्सबर्ग रिजेज में आता है वो फ्रांस को बिलोंग करते हैं। रीयूनियन अलग ही कंट्री है, मॉरिशस अलग कंट्री है, सेशल्स भी अलग कंट्री है, मेडागास्कर भी अलग कंट्री है, और ये हमारे सोमाली बेसिन है। इसके अलावा इधर आओगे तो अगुलहास बेसिन है, फिर इधर आओगे तो मोजाम्बी बेसिन है, सोमाली बेसिन और अगुलहास बेसिन के बीच में मोजाम्बी बेसिन है। फिर हमारा अरेबियन सी हो गया, ये हमारे रेड सी हो गया, ये पर्शियन गल्फ हो गया, बे ऑफ बंगाल हो गया, और ये हमारा अंडमान सी हो गया। ठीक है, यहाँ पे श्रीलंका भी आपको आइलैंड्स में देखने को मिलेंगे। और इसके अलावा यहाँ पे कोरल्स आइलैंड्स की बात करें तो लक्षद्वीप कोरल आइलैंड हो गया है, और पूरा ये हमारा जो मॉरिशस है कोरल्स आइलैंड्स में ही ये हमारा बिलोंग करता है, मॉरिशस आइलैंड्स। तो ये हमारा हो गया दोस्तों bottom topography of Indian Ocean. तो आज के लिए बस इतना ही। I hope जो हम लोग डिस्कस किए हैं आपको यहाँ पे कुछ यहाँ पे हेल्प हुआ होगा। यदि कोई पॉइंट इसमें छूट गया हो, आप एडिशन करना चाहते हैं तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए, सबका यहाँ पे हेल्प हो जाएगा। और, और वीडियो कैसा लगा उसको भी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.